तो और मेरे प्यारे भाई लोग क्या हाल जाले गाईज आई होप आप से लोग बढ़ी आऊंगे मजी में होगे फुल मस्ती करेंगे तो फाइनली गाईज अपने गेम के अंदर विंटर लैंड का इवेंट आ चुका है मतलब बहुत टाइम पहले ही आया लेकिन अभी मैं आप सभी को बताता हूँ कि यह सारी की सारी चीज़े आप सभी को कैसे क्लेम करना है बट उससे पहले गाईज आप सभी कैसे क्लेम करो वो चीज़ बताने से पहले मैं खुदी क्लेम कर लेता हूँ सारे के सारे rewards आप सभी के सामने यहाँ पर देख पारो जितनी भी rewards आप सभी को free में मिलने वाले वो सारे के सारे rewards मुझे finally मिल चुके हैं आप लोग को भी बताऊंगा कि यह सारे के सारे rewards आप लोग कैसे जल्दी से जल्दी claim कर पाऊगे, यहाँ पर कटाना की स्किन और इन सब चीजों को फटावर से मैं claim कर लेता हूँ literally याँ यहाँ पर देख पारो bundles भी मिल चुके हैं और बाइक की स्किन भी मिल चुकी है, तो इसे मैं okay कर देता हूँ and उसके बाद चलते हैं सबसे पहले okay मैंने equip करना भूल गया, so फटावर से मैं पहले equip कर लेता हूँ and आप सभी को दिखा देता हूँ कि वो bundle कैसा देखने को लगता है, so यहाँ पर मैंने equip कर लिया and यह देख पार है वो वाली bundle जो आप सभी को बिल्कुली फ्री में मिलने वाला है तो चलो यार फटावर से इवेंड के अंदर चलते हैं यहाँ पर कुछ इस टाइप का इंटरफेर्स देखने को मिलेगा and सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि विंटर लैंड की तोकन है उसे कलेक्ट करना है यहाँ पर और इस वाले टोकन को कलेक्ट करने के लिए आपको सिंपली क्या करना परेगा टास्क में जाना है टास्क में जाने के बाद सबसे पहले तो बेसिक टास्क देखने को मिल जाएंगे जिसमें आपको प्ले वगरा करने है एनिमीज को किल करने है जिससे आप लोग डेली के कुछ बहुत टोकन्स कलेक्ट कर पाओगे साथ ही साथ बोनस वाले में आपको क्या देखने को मिलेगा सबसे पहले मैप के अंदर आपको दो चीज़े देखने को मिलेगी सुनो मैन एंड मुजिकल इंस्टूमेंट इसमें भी आपको मैप के अंदर लोकेशन बता दिया गया है कि भाई कहां कहां में देखने को मिलेगा अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा टोकन कलेक्ट करना है तो सेम जगहते जाना है और वहां से आप लोग टोकन को कलेक्ट कर पाओगे जितनी जादा मतलब आपको जितने मिल रहे है उतने सारे टोकन्स आप लोग वहां से कलेक्ट कर पाओगे एंड यहां पर आप लोग देख पारो 25 टोकन्स मैंने कलेक्ट कर लिया एंड अब आप सभी को क्या करना है दूसरी चीज ये sign in वाला है तो आपको daily कर लेना है जिससे आपको एकार token यहां से भी मिल जाएंगे एंड उसके बाद इसे cut करना है दूसरी चीज अब आपको क्या करना है build वाले section में जाना है अगर आप लोग इन सारे bundles को लेना चाहते हो यहां से build करते चले जाना है यानि देखो जैसी आप लोग इसे build करोगे आपको कुछ बहुत rewards मिलेंगे एंड यह build तब ही होगा जब आपके पास tokens होंगे यानि पहला यहां पर आप लोग देख पार हो 20 tokens की ज़रू होते यहां पर मैंने build कर लिया तो कुछ rewards मिलें अभी मैं यहां से कोई भी color चूज कर सकता हूँ कि यह जो path है यानि रास्ता इसका color कैसा होने वाला है यहां पर आप लोग देख पार हो जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा हूँ वैसे वैसे कुछ न कुछ OP items देखने को मिल रहा है एंड उसके बाद आप लोग बोलेगे कि भाई वो वाला bundle कैसे मिलेगा तो देखो आपको क्या करना है सबसे पहले तो यह 5 level तक है 5 level तक आपको tokens का use करके आपको यहां से unlock कर लेना है जब आप लोग सारे के सारे चीजों को unlock कर लोगे यानि 5 level को आप लोग अनलोग कर लोगे उसके बाद आपको क्या होगा कि यह सारे के सारे unlock हो जाएंगे फिर आपको कुछ न कुछ additional rewards तो मिलेंगे नहीं दूसरी चीज आपकी जो यह वाली है यह levels बढ़ते हुए टोटल पांच लेवल पर पहुंच जाएगी और उसके बाद आप लोग जितने भी rewards है इन सारे rewards को simply claim कर पाऊगे and tokens के लिए कैसे collect करना है वो तो मैंने आप से भी को बता दिया और वैसे भी आप लोग उनसे बहुत सारे बंदों ने अभी तक collect भी कर लिया होगा so simply ऐसे ही करना है और मुझे सारे के सारे rewards पहले से ही मिल चुके है तो सबसे पहले मैं ऐसा करता हूँ यार अपनी जो bike की skin है उससे यार equipped कर लेते हैं सबसे पहले बाइक वाले में चलते हैं यहाँ पर कलेक्शन में कुछ मिला है या फिर नहीं नहीं मिला है तो बाइक वाले में चलते हैं एंड फटावर्ट से इस वाले बाइक को यहाँ पर आप लोग देख पार हो काफी जाधा ही साहंधार है so I hope guys कि आप सरी को समझ में आ गया वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाई कर देना चैनल पर देना तो याज से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना तो चलो यार मिलते नेक्ट वीडियो को साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक क्या